Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. आज की वीडियो की हम शुरुआत कर रहे हैं इस सुंदर से पोर्चुलाका के फूल के साथ। ये वही प्लांट है जो सीड्स के साथ खुद ब खुद अपने से ग्रो हुआ था, जिसकी मैंने वीडियो भी शेयर की थी। और अब आप देख सकते हो इसकी ग्रोथ कितनी खूबसूरत हो चुकी है। लेकिन आज का टॉपिक हमारा पोर्चुलाका के प्लांट के ऊपर नहीं है। आज हम बात करेंगे एक Succulent प्लांट के बारे में, जिसका नाम है gasteria. एलोवेरा की तरह ये प्लांट दिखता है। बहुत ही थिक leaves होते हैं और बहुत ही खूबसूरत होते हैं। एक हार्डी Succulent है। एक्चुअली ये मुझे लास्ट ईयर मिला था, समर्स में किसी ने मुझे दिया था एक प्लांट, छोटा सा बेबी प्लांट था, बहुत ही अच्छे से मेरे गार्डन में चला। और वही होता है ना, जब हम किसी प्लांट को हार्डी समझ लेते हैं तो हम उसकी केयर छोड़ देते हैं, ऐसे उसे ग्रो होने देते हैं। तो ये मैंने बाहर निकाल दिया और जैसी बरसात आई और बरसात में ये पानी इस पर डलता रहा और ये पूरा रोट हो गया। और इसमें से दो तीन बेबी प्लांट्स भी निकल रहे थे, तो पूरा गल चुका था, बचा नहीं पाया मैं इसे। तो मैंने क्या किया था, इसके दो leaves ना ड्राई करके उसे इस दही के कंटेनर में लगा दिया था। उसके बाद पोर्चुलाका तो इसमें सीड से अपने आप ग्रो हो गई थी, लेकिन मैंने इसमें दो leaves लगाए थे। और अब आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा इसमें ग्रोथ हो चुकी है, कितने ज़्यादा छोटे-छोटे इसमें बेबी प्लांट्स निकल आए हैं। और ये मैंने leaves लगाए कौन से मंथ में थे, सितंबर में लगाए थे, सितंबर 2022, और अब हो चुका है अप्रैल 2023, तो ऑलमोस्ट सेवन टू एट मंथ्स आप इसे कह सकते हो। तो मैं इसे आपको निकाल के दिखाता हूँ। ऐसे तो इसमें थोड़ा डिस्टर्ब हो जाएगा, तो आराम से ये देखिए मैंने निकाल लिए हैं टूल की हेल्प से। और वैसे ऐसा करना तो नहीं चाहिए क्योंकि अभी ये और थोड़े बड़े हो जाते फिर ही निकालने चाहिए थे, लेकिन वीडियो बनाने के लिए मैंने इन्हें जो है निकाला है। और अब आप देख सकते हैं रूट्स इनकी देखिए कितनी बेहतरीन रूटिंग हुई है, कितनी हेल्दी रूट्स हैं इसकी, कितनी बड़ी बड़ी हैं। एक छोटा लीव था, एक बड़ा था। Leaves तो मैंने और भी रखे थे सुखाने के लिए, लेकिन वो थोड़े ख़राब हो गए, दो तीन चले भी नहीं, लेकिन ये दो leaves सक्सेस हो गए थे। तो ये देखिए मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब देख रहे हैं आप कितने ज़्यादा इसमें बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं। देखिए कुछ तो काफ़ी थोड़े बड़े हो गए हैं, इतने बड़े नहीं हैं लेकिन फिर भी विजिबल है, मतलब कि तीन से चार leaves आ चुकी हैं कुछ बेबी प्लांट्स में। और अब देख सकते हैं, और लीव भी इतना इसका हार्ड है ना, बहुत ही हार्ड leaves होते हैं gasteria के। बहुत सारी वैरायटीज़ आती है, वेरीगेटेड भी आता है gasteria, छोटी leaves वाला भी आता है ग्रीन में, बड़ी leaves वाला भी आता है, कुछ, कुछ की leaves जो हैं थोड़ी ब्रॉड होती हैं, बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं।
तो अब मैंने इन्हें निकाल तो लिया है, तो अब मुझे इन्हें शिफ्ट भी करना होगा। तो इसके लिए मैंने ये जो है अपना एक किचन से ही मेरा एक कंटेनर निकला था तो वही लिया है प्लास्टिक का। और सॉइल इसकी वेल ड्रेन्ड है, जैसे हम नॉर्मल Succulent की सॉइल बनाते हैं। तो इन पौधों को मैं इसमें लगा दूंगा, दोनों leaves को। अभी मैं इन्हें डायरेक्ट बड़े पॉट में नहीं लगाऊंगा क्योंकि जो leaves हैं काफ़ी छोटे हैं, मतलब कि बेबी प्लांट्स बहुत छोटे हैं। ज़्यादा बड़ा पॉट दे देंगे तो उसमें गलने की प्रॉब्लम होती है। तो ये मैंने सारे लगा दिए हैं, देखिए अच्छे से रूट सेट करके ऊपर से सॉइल डाल के वाटरिंग भी कर दी है इसमें। और आप बिलीव नहीं करोगे, जब मैं ये लगा रहा था मैंने इसके बेबी प्लांट्स काउंट किए तो इसमें टोटल अट्ठारह बेबी प्लांट्स थे, यानी कि दो leaves से मुझे अट्ठारह बेबी प्लांट्स मिले। और कुछ तो मैंने काउंट भी नहीं की। ये देख रहे हैं ये जो वाइट वाइट निकल रहे हैं छोटे छोटे, ये वाले, ये वाइट वाइट है ना, ये अभी वाइट हैं क्योंकि अभी इनमें जो है अभी ये इनकी ग्रोथ स्टार्ट हुई है, अभी ये निकले हैं मदर प्लांट में से, मतलब कि leaves में से। तो जो ये ग्रीन हो चुके हैं ये तो अच्छे ग्रो हो चुके हैं, और ये वाइट वाले तो मैंने काउंट भी नहीं किए। और नीचे से भी छोटे छोटे कितने ही वाइट निकल रहे थे, तो ऑलमोस्ट पच्चीस तक होंगे आप लगा सकते हो। लेकिन जो अठारह हैं वो तो प्रॉपर ग्रीन हो चुके हैं, और एक छोटा सा उसमें से अलग हो चुका था, ये जो सामने आप देख रहे हैं आगे ये वाला, ये मैंने इसमें लगा दिया ये भी। तो देखिए कहाँ मेरा एक प्लांट मर रहा था और leaves मैंने लगाए तो leaves से मुझे अट्ठारह पौधे मिल गए, एक पौधे से ही आप कह सकते हो। तो कभी-कभी ऐसी चीज़ें अच्छी भी हो जाती हैं हमारे Gardening में, लेकिन इसने टाइम ज़रूर लिया है, सेवन टू एट मंथ्स इसको लग गए हैं leaves से ग्रो होने में, लेकिन जो रिज़ल्ट है वो काफ़ी सेटिस्फाइड है। और अब मेरा जो भी बड़ा पॉट में लगाऊंगा तो काफ़ी पॉट भर जाएगा एकदम ही। अभी मैंने इसे छोटे पॉट में रहने दिया है ताकि ये मतलब कि रूट रॉट ना हो इसमें, और पानी भी इसमें लिमिटेड ही डले। तो देखिए दो पत्तों से इतने सारे प्लांट्स बन गए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।